नमस्कार, स्वागत है आपका वेबदुनिया समाचार में। बात करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की। हिट एंड रन मामले में सलमान खान सभी आरोपों से बरी। बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान को बॉम्बे हाईकोर्ट ने बड़ी राहत देते हुए 2002 के बहुचर्चित हिट एंड रन मामले के सभी आरोपों से बरी कर दिया। न्यायमूर्ति एआर जोशी ने कहा कि अभियोजन पक्ष सलमान के खिलाफ ठोस सबूत पेश करने में नाकाम रहा। कोर्ट रूम में मौजूद सलमान फैसले के बाद भावुक होकर रो पड़े। अदालत ने सलमान की सुरक्षा में लगे बॉडीगार्ड रवींद्र पाटिल की गवाही को पूरी तरह नकार दिया। घटना के वक्त सलमान के बॉडीगार्ड के रूप में काम कर रहे पुलिसकर्मी रवींद्र पाटिल ने ही सलमान के खिलाफ 28 सितंबर 2002 को प्राथमिकी दर्ज करवाई थी। प्राथमिकी में पाटिल ने ये उल्लेख नहीं किया था कि सलमान शराब पीकर गाड़ी चला रहे थे या नहीं। संसद नहीं चलने पर पीएम मोदी ने कहा, गरीबों का हक मारा जा रहा है। संसद के दोनों सदनों में लगातार 3 दिनों से जारी भारी हंगामे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसी का नाम लिए बिना कांग्रेस पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि ये दुख की बात है कि संसद नहीं चल रही है। पीएम ने आज एक समाचार पत्र के कार्यक्रम में कहा कि मनतंत्र से देश नहीं चल सकता, लोकतंत्र को मनतंत्र से खतरा है। लोकतंत्र में संसद को नकारना गलत है। लोकतंत्र किसी की मर्जी और पसंद के अनुसार काम नहीं कर सकता। संसद में हंगामे के चलते कार्रवाई ठप होने से गरीबों का हक मर रहा है। केवल जीएसटी ही नहीं बल्कि गरीबों के हित से जुड़े कई कदम संसद में अटके हुए हैं। गंगा नदी में प्लास्टिक के इस्तेमाल पर प्रतिबंध। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने गुरुवार को एक बड़ा फैसला लेते हुए गोमुख से लेकर हरिद्वार तक गंगा में कहीं भी प्लास्टिक के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है। ये बैन 1 फरवरी से लागू होगा और जो भी नियमों को तोड़ेगा उसे 5 से लेकर 20,000 तक जुर्माना अदा करना होगा। इसके अलावा सख्त कदम उठाते हुए जीएनटी ने ये भी कहा कि अगर कोई इंडस्ट्री बोर्ड के निर्देशों का पालन नहीं करेगी तो बोर्ड उसे नोटिस देकर बंद करने की कार्रवाई करेगा। शहरयार ने भारत सरकार को दी 2 दिनों की मोहलत। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष शहरयार खान ने दिसंबर में भारत के साथ प्रस्तावित द्विपक्षीय क्रिकेट सीरीज पर अपनी स्थिति साफ करने के लिए भारत सरकार को अगले 2 दिन की मोहलत दी है। शहरयार ने कहा है कि वो भारत सरकार को अगले 1 या 2 दिन का समय ही दे सकते हैं, जिसमें वे द्विपक्षीय सीरीज खेलने को लेकर अपनी स्थिति साफ करें। उसके बाद पीसीबी सीरीज पर बातचीत को रद्द कर दिया जाएगा। दोनों देशों के बीच दिसंबर में सीमित ओवर सीरीज श्रीलंका में खेली जानी थी, लेकिन भारत की ओर से अब तक इस पर कोई जवाब नहीं दिया गया है।
सुप्रीम कोर्ट का फैसला, हरियाणा में पढ़े लिखे लोग ही लड़ पाएंगे पंचायत चुनाव। हरियाणा पंचायत चुनाव में दायर एक याचिका पर फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने पंचायती राज एक्ट के नए संशोधन को सही ठहराया है। अब यहां सिर्फ पढ़े लिखे लोग ही पंचायत चुनाव लड़ सकेंगे। नए नियमों के मुताबिक चुनाव के लिए सामान्य वर्ग के लिए 10वीं पास, अनुसूचित जाति व महिला के लिए 8वीं पास और अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवार को 5वीं पास होना जरूरी है। सरकार की ओर से बनाए गए नियम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी, जिसके बाद संशोधन पर सुप्रीम कोर्ट ने 15 सितंबर को अंतरिम रोक लगा दी थी। वेबदुनिया समाचार में फिलहाल इतना ही। लगातार खबरों और अन्य जानकारियों को जानने के लिए लॉग इन करें हमारी वेबसाइट www.webdunia.com पर।